दोस्तों आज मैं अपने चैनल की content को एक step उपर लेकर जाने वाला हूँ क्योंकि आज मैं आपको दूँगा MCX की futures trading strategy जिससे कि आप अपने return को multifold कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर एक बहुत अच्छी opportunity रहती है 3.30 बजे के बाद आपका जो margin रहता है वो free रहता है जिसको आप utilize कर सकते हो MCX में जिससे कि आप communities को buy and sell कर सकते हो और अच्छा returns generate कर सकते हो और बहुत simple सी strategy है option selling की अगले parts में लाने वाला हूँ अभी यह futures की strategy है यकीन मानों आप खुदी का होगे इस पर volumes कम रहते हैं मैं बता जो ताहूंँ पहले से volumes कम रहते हैं as comparison to Nifty Bank Nifty मतलब NSE and BSA यहाँ पर volumes कम रहते हैं लेकिन जो profit है वो बहुत अच्छा होता है क्योंकि multipliers बहुत बड़े हैं इक point की movement पे आपको 5000 रुपय तक का profit होता है zinc पर and aluminium पे भी कुछ इसी तरीके से 25 रुपय तक का आपको profit होता है आपको जरूर पसंद आएगी and पूरा proof रहेगा पिछले एक महीने देट महीने की slides दिखाऊँगा आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ यह strategy एक्चुल में काम कर दी है क्योंकि Nifty में है, Bank Nifty में इन में क्या हो सकता है इन में technical analysis and proper पर जो rules होते हैं वो सही से follow नहीं होते है क्योंकि manipulation होडा बहुत हो जाता है लेकिन जो communities होती है यहाँ पर manipulation बहुत कम होता है बहुत हद तक कम होता है volumes थोड़े कम रहते हैं on the other hand लेकिन आपको अच्छा profit देखने को मिलता है पूरा वीडियो एंड तक देखके जाना आपको बहुत अच्छा लगेगा and अच्छे से strategy समझ में आएगी चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो देखते हैं कि हमें किस community पर trade करना है तो हम लोग यह वारा system जो operate करेंगे वो zinc पर करेंगे and aluminum पर करेंगे फिलाल मैं आपको zinc का chart दिखाऊंगा and size जीजें बताऊंगा देखो इसके भी monthly futures रहते हैं यहाँ पर देखो zinc November 2024 मैं recommend करूंगा कि आप trading view पर इसके chart दिखें क्योंकि यहाँ पर continuous futures होते हैं यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर जो आपको futures दिखेगा future का chart दिखेगा सबसे पहरे तो लगाना बता देता हूं यहाँ पर आओ watch list में zinc search करो and यहाँ पर बहुत सारे आ जाएंगे all per section में रहोगे तो आपको बहुत सारे futures देखने को मिलेंगे सबके नीचे expiry लिखी होगी November, December, January, February, March यहाँ पर इस तरीके expiry लिखी होगी आपको current expiry पर हमेशा trade करना है क्योंकि current expiry पर सबसे अच्छा volume रहता है अगर मैं देखू, volume देखिए यहाँ पर लिखकर आ रहा है volume 30, 5, 59, 46, and 9, 29, 73 enough volume है इतने पर हम trade कर सकते हैं अब देखो मैं क्यों बता रहा हूँ आपको trading view पर काम करना है क्योंकि trading view क्या है trading view पर यहाँ पर आपको continuous futures मिलते हैं अगर मैं यहाँ पर इसका one day का chart लगाँगा ना तो वो भी आ जाएगा यहाँ पर देखो corona थक का भी chart आगे क्योंकि यहाँ पर futures add-on होते जाते हैं यहाँ पर देखो जैसे की लिखा हुआ है यह कौन सा contract है यह है zinc 2018 का April का contract इसके बाद May का contract होगा तो इसलिए यह append होते जाते हैं एक के बाद एक तो हमें काम करना है पांच मिनिट की chart पर या फिर 5 मिन की candle पर दो indicators का use करना है सबसे पहला indicator है दोनों को अटा देता हूँ सबसे पहले तो सबसे पहला indicator है BB माला ballinger bands volatility का indicator है बहुर अच्छी तरीके से काम करता है यह beach की जो line है से आप हटा सकते हो जाओ तो settings में जाओ visibility नहीं style में जाओ and basis को untick कर दो यहाँ से आपका यह हट जाएगा and एक चीज और make sure कि आपने इस video को like कर दिया हो subscribe कर लिया हो क्योंकि यह आपके लिए भी बहुँ जादा important होने वाला है एकलौता ऐसा channel है जहाँ पर आपको mechanical strategies full A to Z देखने को मिलती है proper rules के साथ and मैं back test भी साथ में provide करता हूँ यकीन मानों यह पूरी की पूरी journey होने वाली है एक बड़े youtube channel की तो make sure कि आप पहले से ही इसका हिस्सा बन चुकी हो subscribe कर लेना इस channel को बहुत जादा important है आप regularly अगर देखते हो तो subscribe जरूर से जरूर कर लेना पहली बार उसके बाद मैं थोड़ा पीछे चलता जाऊँगा देर देर समझाने के लिए आपको यह zinc futures का chart है यह देखो आपको क्या करना है सबसे पहले signal समझनी को इस करो कि signal किस तरीके का है आपने ballinger band देख लिया RSI देख लिया इसकी range समझ लो RSI की range होती है 70 upper range कि दोनों ही चीजें overbought region में आ जाएं सबसे पहले समझाता हूँ ballinger bands में upper overbought किस तरीके से आता है जब भी candle close देती है ballinger upper band के ऊपर तब होता है overbought same चीज RSI में होती है जब भी 70 से ऊपर RSI की value आ जाती है तो उसे हम लोग overbought बोलते है and आपको यहां पर signal का इंज़ार करना है and यहां पर आपको short करना है same vice versa आपको करना है नीचे से मतलब की sell यहां पर आपको sell करना है क्योंकि overbought हो गया ना तो overbought जब हो जाता है तो आपको sell ही तो करो यहां पर आपको short करना है and छोटे-छोटे points का stop लो सकना है ना आप एक point का and दो point का आपको target रखना है चाहो तो आप one-to-one का restitute award भी रख सकते हो accuracy अच्छी है इसलिए same यहां पर देखो यहां पर भी हुआ है market उपर निकला ballinger band से and rsi भी निकला जैसे ही आपका जो price है close price है आपको छोटे-छोटे points का SL रखना है वो आप अपने हैसाब से कर सकते हैं क्योंकि यह बिल्कुल raw logic है इसके ओपर अगर आप चाहते हो कि मैं regularly अच्छा content लेकर आऊं क्योंकि अभी मुझे थोड़ा चाहिए है कि MCX लोग prefer कर भी रहे हैं या फिर नहीं सेफोसेट पर एक मैं सैंपल दिखा रहा हूँ इसमें और भी अच्छी सिस्टम्स बनाए जा सकते हैं अच्छी रूल्स बनाए जा सकते हैं ऐसा समझो यहाँ पर आपको करना है sell अच्छी trade यहाँ पर आपको मिलेगी समझो अगर यहाँ पर आपको मिली 287.90 मतलब 288 पर यहाँ तक भी चल गया आपका समझे लो 2 पॉइंट भी चल गया 288 से लेके 286 तक भी चल गया तो आप पता कितने रुपे ले जाओगे मैं आपको दिखा जाता हूँ zinc मैं salt करते हैं एक यहाँ पर आप ले जाओगे 1 lot equal to होता है 5 metric ton of zinc 5 metric ton का मतलब समझते हो मतलब की 5000 का multiplier जैसे कि आप nifty में देखते हो ना by fsl यहाँ पर 1 lot equal to 25 quantity होता है यहाँ पर क्या है यहाँ पर metric tons होते है आप एक lot के अंदर 5 metric ton मतलब की 5000 quantity ले जा सकते हो तो जब भी आपका यह जो favor में चलेगा ना 2 point तो आप 10,000 रुपए profit में होगी same stop loss की scenario में भी होगा कि आपको stop loss भी उसी value में लगेगा लेकिन इतना जाला leverage होता है इतना अच्छे आपको यहाँ पर profit देखने को मिलते हैं same देखो दोबारा से चीज यहाँ पर होई है यह oversold के लिए होगा है यहाँ पर क्या है market oversold हुआ है चोटे time zone में time region में आपर देखो बहुत ही यह नीचे आया and हमें एक indicator चाहिए था तो यहाँ पर हम लोग double indicators के साथ काम कर रहे हैं market oversold था अगली candle उसने green मनाई उसके बाद देखो दौनों कंडिशन match हो रही है oversold region में था यहाँ पर भी and यहाँ पर भी अगली candle green मनाई and उसके बाद कितनी अच्छी recovery दिखाई आदा point 0.15, 0.25 0.055 and 0.40, 0.30 almost 2 point यहाँ पर भी capture की है मैं यही कहूँगा कि छोटा time frame है तो आप कभी भी बड़े target के लिए मज जाना तो कि यहाँ पर बड़े target फिर आपको बड़े time frame में shift होना पड़ेगा वो सही से काम नहीं करता है छोटे time frame में, 5 minute की time frame में 15 minute की time frame में, सही से काम कर जाती हैं चीज़ें मैं कलता हूँ, वैसे ही मैं बता रहूँ अब देखो, यहाँ पर एक चीज़ और समझनी को इसकरो और पीछे आ जाते हैं कल का दिन देखते हैं यहाँ पर भी देखो, सेम चीज़ होई है overbought, overbought और उसके बाद short मारा हमें एक जो point चाहिए था ना, वो मिल गया यह देखो 0.45, 0.25 0.15, तो मतलब अल्मोस्ट एक point तो मिली गया ना एक point ढी चाहिए रहता है, एक point का risk रखो, एक point का reward रखो आपका काम हो जाएगा अब देखते हैं, अगली बार कहा हूँ overbought या फिर oversold होता है, यहाँ पर देखो तो ट्रेड ले सकते हो, यह वाली भी, यह वाली भी काम कर जाएगी जैसे ही की green आती है, 282, 8 पर यहाँ पर आपको almost एक point मिल जाएगा, इस वाली गंडल और इस वाली गंडल को मिला के नहीं मिलता है, तो stop loss लाएगा, कोई बड़ी बात नहीं हो कि एक system में सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट नहीं हो सकता, stop losses भी लगेंगे ही लगेंगे लेकिन accuracy कितनी है, वो matter करता है, अब यहाँ पर देखो यह overpot कितना जादा हो गया था, उसके बाद कितना अच्छा pattern मनाया यहाँ पर आपको कहीं trade मिली होगी, 289.20 पर यहाँ पर आपका 289 से लेके low कितना लगाया है, 287.60 यहाँ पर चलता ही गया, अगर आप एक point का एसल रखते हो तो आपको तब भी profit होगा, दो point का रखते हो तब भी profit होगा और देखते हैं एक दो trade जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा, यहाँ पर भी देखो overbought reason में गया है, उसके बाद re-entry करी है, उसके बाद यहाँ पर अच्छी trade मिली है सेम आप देखते जाओगे, आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके system काम कर रहा है अब यह system किस लिए है, system इसी लिए है, आप सारे तीन बज़े के बाद किसी market में काम कर पाओ जो आप साल का return बना रहे हो 50-60% का, उसमें आप 25-30% की increment कर पाओ, अगर अच्छे system रंखराते हो तो क्योंकि सारे जितने ज़्यादा आप sectors को trade करोगे, उतना ज़्यादा आपको experience मिलेगा और सब में अगर profitable रहते हो, उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, और उतना ज़्यादा आपका profit हो multifold होगा end return भी उसी तेज़ी से बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आपका कुछ ज़्यादा थोड़ी में रहा है, intraday तो trade करना है, जिस दिन आपका मन नहीं है तो आप पूरे दिन करो, mcx में, और जिस दिन मन है, आधे दिन, 3-3 बजे तक तो market बंदी हो जाता है, nsc, nbse, उसके ब अच्छे अच्छे profit कर सकते हो, इस वीडियो में इतना ही, अगर यह system आपको अच्छा लगा हो, यह वीडियो अच्छा लगा हो, तो like कर देना इस वीडियो को, and comment करना, comment box में, कि अगर आपको और अच्छे-च्छे, इसमें option selling के भी होते हैं, crude oil में जैसे की होते हैं, उनक KV अगर आपको systems जानने हैं, तो please बताना